Hello dear students, you are welcome to my YouTube channel Rashid Anjum sir junior foundation. अभी अपन सॉल्व करने वाले हैं एक्सरसाइज 2.3 यानी कि linear equation in one variable, जो कि आपका चैप्टर 2 है और उसका ये Question Number 7 है। तो यहाँ पे अपने को सॉल्व भी करना है और साथ में आंसर को, रिजल्ट को चेक भी करना है भाई। तो हम यहाँ पे x की वैल्यू निकालते हैं। सॉल्व करने का मतलब कि x का वैल्यू निकाल लो। तो देखो यहाँ पे आप देखोगे तो 5 मेरे भाई डिवाइड में है, तो एग्जैक्टली जब आप इसको एलएचएस में लेकर जाओगे तो मल्टीप्लाई में हो जाएगा। तो चलो हम यहाँ पे क्या करते हैं कि 5 को x से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये 5x बन जाएगा। तो इधर क्या बच जाएगा, न्यूमरेटर में तो 4 रहेगा ही रहेगा और इंटू में क्या हो जाएगा तो x प्लस टेन हो जाएगा। वेल डन, शाबाश, आपने यहाँ तक की बातों को समझ लिया। अब हम क्या करने वाले हैं, ब्रैकेट को सॉल्व करने वाले हैं। तो ये 5x को रहने देंगे वैसे ही। अब 4 को पहले x के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो ये एग्जैक्टली 4x हो जाएगा और फिर 4 को जब 10 के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो 10 फोर द फोर्टी, लेकिन साइन क्या दोगे तो यहाँ भी प्लस यहाँ भी प्लस, तो प्लस में 40 दोगे, ठीक है। चलो भाई आगे बढ़ लेते हैं। तो 5x के जगह अब आप 5x लिखो ही लिखो। देखो इधर ये वेरिएबल वाला टर्म है और इधर ये भी वेरिएबल वाला टर्म है, तो वेरिएबल वाले टर्म को एक तरफ यानी कि एलएचएस में लेकर के चले आओ। तो यहाँ पे प्लस फोर एक्स है, तो जब इधर आएगा तो ये माइनस फोर एक्स बन जाएगा, क्योंकि प्लस माइनस में बदल जाता है, माइनस प्लस में बदल जाता है। तो यहाँ पे क्या बचेगा आपका, 40 बचेगा, ठीक है। अब आगे बढ़ लेते हैं। 5x में से x को आप सब्ट्रैक्ट करोगे तो आपको 5x में से 4x घटाने पे x आएगा, ये कहना चाह रहा था, ठीक है। इज इक्वल्स टू यहाँ पे क्या हो जाएगा तो आपका 40 आएगा, यानी कि x का वैल्यू आपने कितना निकाल लिया प्यारे बच्चों, तो आपने 40 निकाल लिया, ठीक है, यहां तक की कहानी से। अब हम लोग यहाँ पे क्या करने वाले हैं कि चेक करने वाले हैं। तो चेक करने के लिए यहाँ पे हम लोग चेक करने का प्रोसेस को शुरू कर लेते हैं। अब यहाँ पे आप ध्यान देंगे, चेक करने में सबसे पहले हम लोग एलएचएस को लिख लेंगे और एलएचएस में वैल्यू को पुट करेंगे और फिर हम लोग आरएचएस करेंगे। तो एलएचएस तो एग्जैक्टली मेरा x है, तो यहाँ पे हम x लिखेंगे और x की वैल्यू कितनी है भाई, तो x की वैल्यू 40 आई है, तो यहाँ पे हम लोग 40 कर लेंगे। ये हो गया मेरा एलएचएस का वैल्यू, ठीक है। और आरएचएस में भी वैल्यू x का पुट करके देखेंगे, अगर एलएचएस आरएचएस बराबर हो गए हो, इसका मतलब कि हमारा ये वाला जो सॉल्यूशन है वो बात बराबर है, यानी कि पक्का सही होगा। अब हम यहाँ पे लिखेंगे आरएचएस और आरएचएस की वैल्यू यहाँ पे क्या है, तो थोड़ी सी बड़ी सी वैल्यू है, आप टेंशन मत लेना, बट पूरे को लिख लेना। यहाँ पे आप क्या करोगे कि फोर बाई फाइव और इंटू में x प्लस टेन करोगे, ठीक है। तो इसी तरीके से आप यहाँ पे फोर बाई फाइव कर लो और ब्रैकेट दे करके x के जगह पे क्या रखोगे, तो x की वैल्यू 40 आई है, तो यहाँ पे आप 40 रख लोगे और प्लस में आप यहाँ 10 कर लोगे, ठीक ना। अब यहाँ पे एक बात ध्यान देना कि फोर बाई फाइव तो सही है, अब ब्रैकेट को सॉल्व कर लेंगे तो 40 और 10 को ऐड करोगे तो एग्जैक्टली कितना होगा, 50 होगा। तो अब यहाँ पे आप मल्टीप्लाई देके 50 लिख लोगे, क्योंकि दोनों के बीच में कोई साइन नहीं है ना, तो जब साइन नहीं है तो सिंपल सी बात है मल्टीप्लीकेशन का साइन होगा। अब यहां से देखो आप इसको भाई मेरे कटा लो, ठीक है। तो यहाँ पे देखोगे फाइव वन ज़ा फाइव और फाइव टेन ज़ा फिफ्टी, तो ओवरऑल आपको यहाँ पे क्या मिल गया प्यारे बच्चों, तो 4 को 10 से मल्टीप्लाई करो तो 40 आएगा। यस, एल एच एस भी 40 है, आर एच एस भी 40 आ गया। इसका मतलब आप फटाफट से कहोगे कि L H S is equals to R H S हो गया सर, और जैसे ही L H S R H S हो गया तो बराबर, तो आप अब कहोगे कि यस ये मेरा चेक करना भी सफल रहा, सॉल्व करना भी सफल रहा। तो एग्जैक्टली आपका ऐसे ही इस पूरे क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करेंगे। एग्जामिनर अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चन दे देगा तो आपको इसी तरीके से बनाना है, फुल में फुल मार्क्स मिल जाएगा। तो ऐसे ही प्यारे वीडियोस को पाने के लिए आप हमारे इस चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लेंगे एंड इस वीडियो को तो लाइक पक्का बनता है, कर ही दोगे, और अपने फ्रेंड के साथ शेयर भी कर दोगे। आपकी बहुत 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 मेहरबानी रहेगी। ठीक है, मिलते हैं हम किसी नेक्स्ट वीडियो में। फिलहाल की कहानी यहीं तक। Okay bye, good night.